धाकुर जी ने अपने हाथों से पुष्पों का चयन किया और इन पुष्पों को इकत्र करके राघव जी ने आभूशड बनाये हाथों का कंगन बनाया कान के कर्ण फूल बनाये माथ का मांगटी का तयार किया गले के लिए सुन्दर हार सुशोवित कराने के लिए तैयार किया प्रभू ने जब वो सारे आभूशड तैयार किये अपने स्वाकरों से राघव जी ने मा जगदंबा का श्रिंगार किया है जब मैया का श्रिंगार किया ये लीला जब देखी, सारे देवता आकाश में खड़े होकर दर्शन कर रहे हैं, सुमन व्रिस्ठी का रहे हैं. उसी में खड़ा था इंद्र का बेटा जयंत. उसने देखा, उसने सोचने लगा, ये भगवान हैं. भगवान भला अपनी भार्या का श्रिंगार करेंगे, ये स सारे देवता इनके भरों से बेठें कि यह रावड मारेंगे यह साब आगे जाके पच्छताने वाले हैं अरे भला भगवान अपनी भारिया का श्रिंगार करते हैं क्या जाता हूं परिक्षा लूँगा और इन सब को सिध्ध कर दूँगा कि यह गलत व्यक्ति पर अपनी आशा लगाए वेठे हुए हैं इनको कोई परिणाम नहीं मिलेगा अब ये चल पड़े देखिए भया परिक्षा कहते हैं जीवन में कभी किसी संत की किसी ग्रंथ की भगवन्त की इन सब की परिक्षा नई लेने चाहिए ना भगवान की लीजिए ना किसी ग्रंथ की लीजिए ना किसी संत की लीजिए अनंत की परिक्षा तो कभी लेनी ही नहीं चाहिए परिक्षा आज कल देखिए एक जिग्यासा होती है कि हमें जो चीज नहीं पता है वो हमें जाननी है इसलिए हम सवाल कर रहे हैं और एक सवाल इसलिए होता है वो हम जानते हैं हमें ये जानना है कि ये जानते हैं कि नहीं जानते हैं हमारे साथ बहुत हुआ है अगर जनक पुरी का प्रसंग आ गया तो एक सवाल जिससे हम तरस्त हो चुके थे जनक जी के नाना की ससुराल का है विधाता जनक जी काई भाव समझ जाएं उतना ही बहुत है नाना जी की ससुराल जाके तुम का करोगे ये ये परिक्षा जो है इसका कोई अर्थ नहीं है कोई भी अर्थ नहीं है कई बार बड़ी विचित्र सवाल आते हैं जिसका आपको संसार में कहीं उत्तर नहीं मिलेगा क्यों क्योंकि वो उनका स्व की भी स्रेष्ट जनों से इस प्रकार का अगर उनकी कोई लीला कोई क्रिया समझ नहीं आ रही है तो जयंत के जैसी भूल नहीं होनी चाहिए अब तो ठाकुर जी की कृपा है मैं आप से अगर कथा की शुरुवाती दौर की बात को यह आप यह जो चका चक देख रहे हो यह आ दो गया जब एक दो साल ही कथा के हुए थे तो बहुत होता था हम तो कमरे के भीत ठाकुर जी से प्रार्थना करते थे कच्छों पूछे ना ही हमसे उसमें यह होती थी यह तो रागो जी की कृपा है कि आज तो कोई मिलता भी नहीं केवल फोन से कथा फाइनल होती है तो ठ जयंत परिक्षा लेने चल पड़ा है और परिक्षा लेने गया है किसकी कौन है जिसकी परिक्षा लेने जा रहा है कौन है वो भगवान है राम जी है ब्रह्म है परमात्मा की परिक्षा लेने चला है और क्या बनके गया कववा एक कववा भगवान को आज परक्षने चला ह गोश्वमी जी कहते हैं जैसे एक चीटी समुत्र की थाह पाने के लिए निकल पड़ी हो समुत्र तो छोड़ दो समुत्र के किनारे के रेट मे ही उस चीटी का कुछ पता नहीं चलेगा वो समद्र की थाह क्या पाएगी ऐसे ही आज जयंत गया भगवान की परिक्षा ले ले सुरुपति सुतधरी बायस वेशा काग का रूप धर के जब पहुँचा क्या किया मावेदेही के चर्णों में सीता चर्ण चोँच हती भागा उस मूढ ने वो स्वामी जी ने लिखा है मूढ मन्ध मती वो मूढ है मन्द मती है इसी कारण उसने ऐसा क्रति किया मा के चर्णों में जब थोच लगे ना मैया ने राघव जी से बताया नहीं आप दर्शन करिएगा अमानस में नहीं बोला क्यू नहीं बोला जानती हैं कैसा भी हो गलत करे सही करे है तो मेरी ही संतान अगर प्रभु को बता दिया तो तुरंत इसका वद हो जाएगा नहीं बताया तो राघव जी को कैसे पता चला चला रुधिर रभुना आयक जाना मा के चर्णों की रक्त धारा जब राघव जी के चरण तक पहुँची राघव जी ने नीचे देखा रक्त की धारा प्रभु को एक निमिश में सब पता चले गया एक निमिश में माया जानकी तो प्रारंब में ही पहचान गई थी भाईया जिस प्रकार भगवान के आगे माया नहीं टिकती है तो भगवान की ही माया तो जानकी माया है उनके आगे क्या माया ठिकेगी मा तो तुरंत पैचान गई है तो इंद्र का बेटा जयन थे कववन के काये को घूम रहा है तब तक हो आया चरण में प्रहार करके छला गया मैया ने तो नहीं बोला राघव जी ने जब सारा कुछ इस पश्ट देखा अब राघव जी ने क्या किया कववा आया था परिक्षाले ने राघव जी ने धनुष बाड नहीं उठाया जिस कुष के आसन पर ठाकुर जी बेठे हुए थे उसी कुष के आसन से दो कुष निकाले कुष का आगे का भाग नुकीला होता है एक कुषा को मूड करके धनुष बनाया, दूसरी कुषा को तीर के रूप में बाड के रूप में ब्रह्म मंत्र से अभिमंत्रित करके ब्रह्मास्त्र बना कर छोड़ दिया किसी ने राघवजी से पूछा कि प्रभु आपने अपना धनुष बाड क्यों नहीं उठाया रागव जी ने कहा कि अब कवुए को मारने के लिए भी अगर धनुश बाण उठाना पड़े तो क्या खायता काग परिक्षा लेने आया जैसे को तेसा रागव जी ने कहा कि एक कुछ से ही इसका सारा समाधान हो जाएगा अब ये भागा मही जा तब चोक पड़ी छन में कवी भैरव चोच गड़ा चरणों में सब लोक सशोक जयन्त फिरा न मिला अव लंब गिरा चरणों में नात चमाईस को करिये इसका सिर पुष्प चड़ा चरणों में मेरी माँ अपना दुख भूल गई शरनागत काग पड़ा चरणों में भागा जयन्त ब्रह्मास्त्र पीछे लगा जयन्त भागा और जब बच्चा कोई गलती कर दे तो सबसे पहले उसे अपने बाबुजी का घर यादाता है सबसे सुरक्षित जगे लाख मैं गलती करूँ पिता जी बचा नहीं जयन्त भी भागा इंद्र लोक पहुँचा जैसे ही पहुँचा बाबुजी बचाईए पिताश्री रक्षा करिए क्या हो गया घबराए क्यों हो अरे भगवान की परिक्षा लेने थी मा जानकी के पेर में चोच से प्रहार किया को हुआ बनके इंद्र देव ने कहा दर्वाजा बंद करो ये धोड़ा सा निश्चिंत हुआ बाबुजी बचा लेंगे दर्वाजा बंद करा रहे हैं इंद्र लोक का ये जैसे ही बैठने को हुआ इंद्रदेव ने का पहले तु बाहर निकल तब दर्वाजा बंद करना है काहू बेठन कहा न ओही राथी को सकई राम कर द्रोही भागा अब कहा पहुँचा प्रम्ह लोक पहुचा पिता महा त्राहिमाम मेरी रक्षा करो पिता महा रक्षा करो ब्रम्ह देव ने कहा क्या करके आये हो वह लग पिता जी ने भगा दिया क्यों भगा दिया मैंने मां के चरणों में चोंच से प्रहार किया मेरी रक्षा कर लो पितामा ब्रह्मा जी ने कहा जब तुमारे बाबु जी अपने नहीं हुए तो हम तुमें कैसे बचा ला निकलो यहां से ब्रह्मा लोग में भी ठोर नहीं मिली अब भागा कैलाश परवत हे शिवशंभो आप तो भोले बाबा कहे जाते हो ना आप तो अवधर दानी हो मेरी रक्षा करो बाबा पहले ही त्रिशूल लेके तैयार थे आए तुरंत मैं मारूंगा अब यह समझ गया कि मुझे तीनों लोग में कहीं ठेकाना मिलने वाला नहीं है भागता फिर रहा है ये विकल जयन्ता तब लागी तयार ओ मलचित संता नारत जी ने देखा ये इंद्र का बेटा ऐसे भागा भागा क्यों फिर रहा है क्या हो गया है नारत जी ने कहा पांस जाकर अरे जयन्त रुको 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 नारत जी अच्छा क्यूं मिले संत कब मिलते हैं बताईए संत कैसे मिलते हैं बोलिए संत हमें कैसे मिलते हैं कब मिलेंगे मनाई में ना बोलो जोरत बोलो मुझे सुनाई दे कैसे मिलते हैं जब जब क्या होगा प्रभू की कृपा क्योंकि आगे लिखा है ना सुन्दर कांड में बिनु हरी कृपा मिलई नहीं अब मुहिभा भरोस हनुमन्ता लिखा गया है कि ठाकुर जी की कृपा के बिना संत मिलने वाले नहीं है एक बात लेकिन इसी श्री राम चरित मानस में एक जगा गोस्वामी जी ने लिखा है पुन्य पुन्य बिन मिला ही ना संता बिना पुन्य के इकत्र हुए संत मिलने वाले नहीं अब आप बतो कौन सी बात सही ये वाली सही कि वो आली सही पुन्य के प्रताप से संत मिलते हैं कि वगवान की कृपा से मिलते हैं दोनों बास सहिए पर दोनों में फर्क क्या है पुन्य पुन्ज बिन मिले ही न संता का तात पर ये समझिएगा जब हमारे आपके पुन्य उदित होते हैं तो संत कैसे मिलते हैं तब आप संत के द्वार तक जाते हो आपका वो उदित हुआ पुन्य आपको घर से निकाल कर एक संत के द्वार पर ले जाता है इसका नाम है पुन्य पुन्य जबिन मिलहिना संता अर्थात आप जब चल के जाओ संत के द्वार पर आपके ग्राम में छेतर में काप इतने ही लोग हो मडिया रास में और भी है ना मैंने प्रारंब में कहा दूर दूर के आ गए पास पास के भी बच गए कारड क्योंकि शायद अभी रागव जी की वो कृपा उन्हें ना मिली जो हमें मिल रही तो पुण्य के प्रभाव से हम संतों के पास जाते हैं और बिनु हरी कृपा मिल ही नहीं संता ये वो तात्पर्य है जब आप अपने द्वार पे बेठे रहो और कोई संत आपके द्वार पर खुद चल कर आए ये है भगवान की कृपा से संत का मिलना जब आप संत तक जाओ तो पुण्य जब संत आप तक आएं तो हरी कृपा आज जयन्त पर भी साक्षात प्रभू की कृपा ही तो हुई नारत जी खुद चल के आए पूछा क्या हो गया है क्यू मारे मारे फिरते हो जयन्त ने कहा मत पूछिए आज मैं एक बात समझ गया विपत्ती आने पर ना देवर्शी अपने सगे भी अपने नहीं रहते हैं आज मुझे पर विपत्ती आई मेरे पता ने मुझे धक्के मार कर स्वर्ग से बाहर करा दिया मैंने कल आप से एक चर्चा की थी धीरज, धर्म, मित्र, अरुनारी, आपत, काल, परखिये, चारी आपको ये कहने वाले हजार मिलेंगे भाईया कोई मुसीबत आए तो एक मिस कॉल मार देना वो मिस कॉल में ही समझ जाते हैं कि आप प्रॉब्लम में तो ऐसे तो बहुत मिलेंगे पर मुसीबत में जो साथ खड़ा रहे किसी ने कहा जो सुख में साथ दे वो रिष्टे होते हैं पर जो दुख में साथ दे वो फरिष्टे होते हैं ये बिल्कुल सत्यवाद है आपकी विपत्ती तै करती है कि आपका अपना कौन है आपको ह्रदैश से कौन अपना मानता है नारज जी से कहता है जयनताज मैंने देख लिया कोई संसार में अपना नहीं है नारज जी ने कहा पर हुआ क्या है पिता जी ने क्यों निकाल दिया अरे महराज पिता जी नहीं नहीं आपके भी पिता जी ने निकाल दिया हमारे तो छोड़ दो आपके भी पिता जी ने नहीं पूछा ब्रह्मदीव ने भी निकाल दिया और वो तो छोड़ दो देवों के देवों महादेव ने भी बाहर निकाल दिया नारत जी ने कहा ऐसा क्या किया है कि सारा जगत तुम्हारा बैरी बन गया जयंत कहता है एक भूल हो गई भगवान को जब मा का श्रिंगार करते देखा मेरे मन में यह मोह उठ गया यह भगवान नहीं है उनकी परिक्षा लेने के लिए मैंने काग का वेश धरा और जाकर जानकी महिया के चरणों में चोच से प्रहार कर आया नारत जी ने हस करके कहा अरे जयंत पूरी दुनिया मारती है तो राम बचाते हैं तुझे तो राम ने मारा है तुझे कौन बचाएगा जगत मारे तो भगवान बचाए और जिसको भगवान मारे उसे कौन बचाए जयंत इतना बड़ा अपराध तुने कर डाला जेंत ने कहा महराच जादा कुछ बोलने का समय नहीं है ब्रह्मास्त्र पीछे लगा है एक मिनट में मर जाओंगा मुझे जाने दो नारत जी ने कहा तु ठहर तो सही मेरी बात तो सुन ना मुनिवर ना ब्रह्मास्त्र पीछे है मार देगा मुझे जाने दो नारत जी ने कहा एक बात धेर के सुन मेरी अगर इस ब्रह्मास्त्र को तुझे मारना होता न तो कब का मार के वापस चला गया होता जैंत ने कहा अगर मारना नहीं है तो काई को हमें तीनों लोक में दोड़ा दोड़ा के भगा रहे नहीं मारना तो क्यों पीछे लगा है नारत जी ने कहा जयंत अगर इसे मारना होता तो जब तू अपने पिता के यहां खड़ा था तब मार देता जब तू ब्रह्म लोक में खड़ा था तब तुझे मार देता जब तू कैलाश में खड़ा था ये तब तुझे मार देता ये मारना तू चाहता ही नहीं है जयन्त ने कहा तू क्यूं पीछे लगा है नारजी ने कहा ये तुझे बताना जाता है जयन्त गलत जगह पे पूरे जिंदगी भर भागते रहोगे ठिकाना नहीं मिलेगा जिसका अफराध किया है उसकी शरण में पहुँच जाओ तेरी रक्षा हो जाएगी ये तुझे सई जेगे पहुचाना चाहता है इसलिए तेरे पीछे लगा हुआ है जयन्त ने कहा अच्छा प्रभु क्रोध तो नहीं करेंगे प्रभु मेरा वद तो नहीं कर देंगे यहाँ पर कहा नारत जी ने वद करना होता तो इसे भी छोड़ने की जरूरत नहीं थी एक निगाह के अगर भृकुटी का एक बाल हिला दे ते राघोजी तो तू नस्ट हो जाता इसको भी छोड़ने की आउशकता नहीं थे अच्छा जाओं मुझे छमा कर देंगे नारत जी ने कहा सत प्रतिशत छमा कर देंगे क्या है इसका प्रमाड क्या प्रमाड है छमा करेंगे नारत जी ने कहा मैं प्रमाड नहीं दूंगा तू परिक्षा लेने आया था ना अभी तक उनके बल का परिक्षा लेने के लिए चला था उनके प्रभाव की परिक्षा लेने आया था अब मैं तुस्से कहता हूँ जाकर राघव जी के सुभाव की परिक्षा कर ले तू खूद जा मैं नहीं प्रमाड दुनगा चल पड़ा जयन्त गया चर्णों में जाकर के गिरा और जियों ही चर्णों में गिरा मैया तो तुरंत ही कहती हैं जो मैंने आपके समुक्षि छंद में भाव रखा राघव जी ने पूछा जयन्त क्यूं किया तुमने ऐसा क्यूं वैदेही को कष्ट दिया जयन्त ने कहा प्रभू गलती हो गई मैंना आपके बल के प्रभाव का दर्शन करना चाहता था आपका प्रभाव देखना था इसलिए ये मूरता कर गेठा राघव जी ने कहा प्रभाव तो देख चुके हो अब क्यूं आये हो काग ने राघव जी के चर्णों में अपना मस्तक रख दिया और बोला नाथ आज किसी संत ने मुझसे कहा है कि जाकर आपके प्रभाव के साथ आपके स्वभाव का दर्शन कर लो प्रभाव देखने पहले आया था रागव जी ने कहा प्रभाव पता चल गया बोला हाँ क्या पता चला अतुलित बल अतुलित प्रभुताई मैं मति मन्द जान नहीं पाई हे रागोजी मैं मति मन्द मूढ मैं जान ना सका आपके प्रभाव को और परिक्षा ले बेठा नाथ प्रभाव देख चुका हो अब आपका स्वभाव देखने आया हो स्वभाव देखने आये हो हाँ प्रभु सुना है आपने बड़े से बड़े अधमियों को पापियों का उधार किया है अब मेरी बारी आई तो आप कृपा करते हो कि नहीं बस ये दर्शन करने आया हूँ ठीक है करा दर्शन कैसे किया जयनतने दर्शन राघव जी ने एक नयन से विहीन करके उसे जाने दिया छमा करके महादेव कहते हैं देवी जद्यपी उसका वध उचित था क्योंकि उसका अपराध बड़ा था फिर भी प्रभू ने कृपा करके केवल एक छोटे के कस्ट के साथ उसे मुक्त कर दिया